सर्दियों के मौसम में सबके घर में कुछ ज़्यादा ही वेजिटेबल्स आ जाते हैं। तो कभी-कभी इतना ज़्यादा ही आ जाते हैं पड़े पड़े ख़राब हो जाते हैं। तो उसी वेजिटेबल्स से आज बनाएँगे mix vegetables. तो कढ़ाई में ऑयल डालने के बाद तेज़पत्ता, साबुत धनिया, जीरा, कालंजी और सूखे लाल मिर्च। सारी सब्ज़ी को पानी से अच्छी तरह साफ़ करने के बाद एक ही साइज़ में काट लेंगे। इसके बाद धीरे धीरे कढ़ाई में डालते रहेंगे पूरी सब्ज़ी को। अच्छी तरह मिलाने के बाद इसमें ऐड करेंगे नमक और हल्दी। नमक और हल्दी स्वाद अनुसार ही डालेंगे। इसके बाद आधा टमाटर और आधा प्याज चार टुकड़ा करके डालेंगे और मेरे पास थे स्प्राउट तो उसे भी डाल दिया और तूर दाल भिगो के रख दिए थे उसे भी डाल दिया और ग्रीन चिली दो मिडिल से काट करके डाल दिया। अगर स्प्राउट और तूर दाल मैंने डाला है इसके जगह मूंग दाल या मसूर दाल कोई भी दाल इसमें डाल सकते। मेरे पास एक मूली थी, उसे डालना भूल गए थे तो बाद में डाल दिया। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। सब कुछ अच्छी तरह मिलाने के बाद पानी उतना ही डालेंगे, सारी सब्जियाँ अच्छी तरह सॉफ्ट और नरम हो सके। गैस फ्लेम को रखेंगे हाई। पानी कुछ ज़्यादा होने से कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि पूरी सब्ज़ी को अच्छी तरह पकाना चाहिए। पानी उतना ही डालना चाहिए क्योंकि स्प्राउट और दाल पूरी तरह गलने के बाद एक ग्रेवी जैसी थिकनेस आ जाएगी इस पूरी सब्ज़ी में। ऐसे ही हाई फ्लेम में इसे पकाने के बाद इसमें ऐड कर देंगे चॉप्ड धनिया पा। दोस्तों, जिन्होंने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे दो कदम आगे बढ़ने में मदद करें। इसके साथ साथ लाइक करना मत भूलिएगा। तो तैयार हो गई मेरी रेसिपी। अब मैं इसे रोटी के साथ खाना पसंद करूँगी। घर में कोई भी वेजिटेबल्स है तो उसी से ही बना सकते हैं ये mix vegetables और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। Thank you for watching video. Take care. Bye bye.